तुसी देख रहे हो नवरंग टीवी पूरी दुनिया विच फैले क्रोना वाइरस ने जिते जादा दर बजुर्गा नू अपनी चपेट विच लेया हुए है ओ थे ए वाइरस उन बच्चे नू भी अपनी चपेट विच लेया है जलंदर शेहर विचे अदी दर जन तो वद बच्चे इस वाइरस दी चपेट विच आ चुके ने माहिड डाक्टरा ने बच्चे ने मापया नू अपील की थी है कि बच्चे नू इस वाइरस तो बच्चाओं ली ओना दात्यान रख्या चावे दुनिया पार दे लोक करोना वाइरस दी बिमारी नू लेके खासे परिशान ने एक पासे जित्धे ए वाइरस बजुर्गा ली जान लेवै ओथे दुझे पासे ए वाइरस होन बच्चे नू विच अपनी चपेट विच ले रहे आए जलंदर शेहर विच तकरीबन अधा दर्चन तो भी जादा बच्चे इसका तक बिमारी दी चपेट विच आ चुके ने बच्चे ने माहिट डक्टरां दी जे मनिये ता उना ने एस साफ कह देता है कि जे होन ना समझे ता बहुत देर हो सकती है दरसल अनेका जिंदगिया नू खा जान वाला एक क्रोना वाइरस हुन बच्चे नू अपना निशाना बना रहे है बीते दिनी फगवाडा दी रहन वाली एक छे महीने दी बच्ची दी वी मौत इस वाइरस दे नाल होई सी जो की चंडी गड़ दे पीजी आई वहस्पताल विच दाखिल सी तेहुन क्रोना वाइरस ने बच्चे नू अपनी जकड विच जकड ना शुरू करतेता है जादा तर मामले चलंदर शहर विच आ रहेने जिते की बच्चे न दी उमर तिन तो 11 साल दे विच है करोनावर्गी चान लेवा बमारी तो बच्चनलाई बच्चे ने मशुहूर डक्टर दा केना है की बच्चया नू वाइरस आउना चिंता दा विश है बच्चया ते विच वाइरस ना लड़न दी शम्ता पहुत काट हुंती है इसलई बच्चियां दे मापयों नू अपने बच्चियां दा खास त्यान रखना पवेगा डक्टर ने बच्चियां दे माता पिता नू सला दिती कि जिन्ना हो सके बच्चियां नू साब सुत्रा रखो ते बच्चियां नू कर तो बाहर बिल्कुल ना जान दियो ते ना ही कारविच बच्यानों एकठा करो जे कर किसे भी बच्यानों हलकी जी खांसी भुखार या सास बंदी कोई भी तकलीफ हुंदी है ता उसनों कारविच इलाज करन दी बजाए तुरंत डक्टर नों दिखाओ लोगों में होती है एक तो हमारे जो बजर्ग हैं जिनकी उमर साथ से उपर है या फिर वो लोग जिनकी उमर साथ से चाहे कम है पर उनको और कोई बीमारिया है especially जो newborn बच्चे उनकी भी कम होती है उनको भी ज्यादा effect करती है बर अच्छी बात यह देखा गया है कि आम तोर पे बच्चों के लिए जो बिमारी अगर होती भी है तो उनका death rate बजोर्गों के मकाबले या अडेट्स के मकाबले थोड़ा कम है तो बच्चों के लिए थोड़ा के लिए थोड़ा संभाल है पर यह कि बच्चों की कैसे संभाल करने सबसे important तो जो गौर्वर्मेंट सब को बताई रही है कि social distancing कम से कम हसाब लोगों से 2 मीटर की फास्ट रखना है दूसरा कि हाथों को बार बार दोना है तीसरा कि घर के अंदर ही रहना है बाहर नहीं निकलना जादा अब बहुत जादा जरूरत हो तो तभी बाहर निकलना है इन सब चीजों का ध्यांवेक ना और बच्चों के मामले में तो और जादा इसलिए कॉर्मेंट ने स्कूल भी बंद की हैं था कि बच्चों बच्चे जा एक्सपोज ना हो बच्चों के एक्सपोज होना है नमिया अते ताजातरीन ख़बरा सब तो पहला देखन ली साड़ा यूट्यूब चैनल लाइक करो अते सब्सक्राइब करना ना पुलना अते नाली दबाओ कंटी दा बटन